नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है profit techno YouTube चैनल में। दोस्तों, हर बार की तरह इस बार भी मैं आपके लिए एक बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन वीडियो लेकर आया हूं। सबसे पहले आपको एक छोटी सी वीडियो दिखाते हैं कि जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि मैं किस टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूं। सबसे पहले ये वीडियो देखिए।
Subscribe now and press the bell icon.
दोस्तों, I hope आपको इस वीडियो के माध्यम से आपको पता चल गया होगा कि मैं किस टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूं। मेरा जो आज का टॉपिक है वो है end screen. जब आपने कोई भी वीडियो आप पब्लिश करते हो तो उसके बाद वीडियो एंड में आपका एक end screen होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। जैसे कि आपने मेरी हर वीडियोस में देखा होगा कि end screen होती है। अब बात करते हैं कि end screen क्यों बनाई जाती है। सपोज अगर आप एक वीडियो डाल रहे हो शिमला के रिगार्डिंग, आपने एक शिमला में टूर आप वीडियो बना दी पाँच मिनट की, छः मिनट की, और आपने पूरा उनको दिखा दिया है। बट शिमला में लोग ये कहेंगे कि यस, हमें किन किन वहाँ पे होटलों पे रहना पड़ेगा, कहाँ कहाँ हम वहाँ पे स्टे कर सकते हैं, घूमने लायक क्या वहाँ पे प्लेसेस है, और उसकी वीडियो आपने एक अलग से बनाई हुई है, ठीक है। और पहली वीडियो है आपके टूर्स की जो आपने पब्लिश कर रखी है, बट जो आपकी जो अदर्स वीडियो है शिमला के होटल्स के बारे में, वहाँ के जो अट्रैक्शंस के बारे में, उस वो जो आपके थंबनेल है वो आपके end screen में पब्लिश करेंगे, ताकि जो आपके व्यूअर्स है, आपके सब्सक्राइबर, उनको ये पता चल जाए कि आपने इस टॉपिक पे भी वीडियो बना रखी है और सेम प्लेस के बारे में, ठीक है। तब जब आपकी वीडियो वो एंड होती है तब लास्ट में वो पब्लिश होता है end screen के माध्यम से। तब वो क्या करते हैं, आपकी व्यूअर्स इंटरेस्टेड होते हैं तो वो वहाँ पे क्लिक करके आपकी उस वीडियो पे क्लिक करते हैं तो वो उसी वीडियो पे चले जाते हैं, आपका वॉच टाइम इससे इंक्रीज होगा, ठीक। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप अपने YouTube की वीडियो के लास्ट में end screen को बना सकते हैं, राइट। पहले मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाता हूं कि किस तरह से आपने end screen को बनाना है और आपने अपना जो ब्रांड को वहां पे पब्लिश करना है, ठीक है, ताकि आपके जो व्यूअर सब्सक्राइबर को पता चले कि ये एक अलग से आपने एक बना रखा है और यहाँ पे मैं क्लिक करने पे अलग से वीडियोस में मैं रीडायरेक्ट हो सकता हूँ, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम इसको करते हैं वीडियो को स्टार्ट। और अगर हमारे चैनल पे आप पहली बार आए हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। चलिए दोस्तों, वीडियो को करते हैं शुरुआत। तो चलिए दोस्तों, अभी end screen को बनाते हैं। मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ canva सॉफ्टवेयर। ये मेरा एक पेड अकाउंट है और पेड अकाउंट से मुझे कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाते हैं। और अगर आप, आपके पास पेड अकाउंट नहीं है, आपने फ्री एक्सेस ले रखा है दोस्तों, कोई इशू नहीं है, आप इसमें भी बना सकते हो, ठीक है। सबसे पहले आप अपने कैनवा अकाउंट के होम पेज पे आ जाइए। अभी मैंने अभी होम पेज पे हूँ। यहाँ एक वीडियो का ऑप्शन है nineteen twenty by one eighty, right. So आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके पास वीडियोस के ऑप्शन आ जाएंगे, जो आपके पास YouTube का जो फॉर्मेट होता है नाइनटीन ट्वेंटी और वन थाउजेंड एटी, जो उनकी जो विड्थ और हाइट का रेशियो है, राइट। अभी आपके पास कुछ प्री रेडीमेड टेम्पलेट्स यहाँ पे आ जाएंगे आपके लेफ्ट हैंड साइड पे और यहाँ पे आप दे सकते हो। बट हमने यहाँ पे सर्च करना है end screen. आपने सिर्फ यहाँ पे end screen को लिखना है और उसके बाद आपके पास आपने एंटर करना है। आपके पास बहुत सारे end screen के टेम्पलेट्स यहाँ पे आ जाएंगे। अभी आपने चूज़ करना है कौन सा टेम्पलेट आपको पसंद है जो आपके वीडियो के रिलेटेड है। जैसे कि अगर आपका कोई ब्रांड है उसमें कोई आपने अलग से आपने चूज़ कर रखा है कोई थीम को, कोई कलर को, उस तरीके से आप अपना टेम्पलेट को यहाँ पे लगा सकते हो, ठीक है। बट यहाँ पे आप कोई भी टेम्पलेट को यहाँ पे लगा सकते हो जो आपकी end screen को अच्छा लगेगा। तो चलिए फॉर एन एग्जांपल मैं यहाँ पे एक end screen ले लेता हूँ। जैसे कि आ, ये काफ़ी एक अच्छा लग रहा है मेरे को, मैं इसको भी ये, ये लेता हूँ। चलिए मैं इसको ले लेता हूँ, ठीक है। अब ये एक टेम्पलेट है मेरे पास, इसको मैं यहाँ पे बंद कर देता हूँ और थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ, आपको आपको थोड़ा सा आइडिया और मिल जाए, आपको समझ आ जाए। ओके, तो दोस्तों ये है मेरा एक end screen, ठीक है। और end screen के यहाँ पे देखो, आपने अगर आप कलर को चेंज करना चाहते हो दोस्तों, चेंज भी यहाँ पे हो जाएगा। आप अपनी वेबसाइट के अकॉर्डिंग इसको आप चेंज आप कर सकते हो। स्टाइल पे क्लिक करना है अगर आपने, तो स्टाइल पे क्लिक करने के बाद आपके पास बहुत सारे ट्रेंडिंग जो ऑप्शंस आएंगे, जो कलर ऑप्शंस आएंगे, कलर जो कॉम्बिनेशंस होते हैं और फ़ोन कॉम्बिनेशन जो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएंगे, तो आप उसको भी आप चूज़ कर सकते हो कि let's see कि मैं यहाँ पे इसको मॉन्स्टेट पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ऑटोमेटिक जितने भी मॉन्स्टेट के कलर्स हैं सभी के सभी यहाँ पे मेरे पास आ जाएंगे और ऑटोमेटिक ये एक अलग से इसको रीबिल्ड कर देगा, ठीक है। तो आपने देखा कि जितना फॉन्ट है वो सब चेंज हो चुका है। अब मैं इसको कंट्रोल जेड करता हूँ, अनडू इसको कर देता हूँ ताकि मेरा जो फॉर्मेट है वो पहले वाला ही बना रहे, ठीक है। अगर आपने इस कलर को चेंज करना है तो लाइटली थोड़ा सा, अगर आपको लगता है कि लाइट कलर है थोड़ा सा, आप इसको डार्क कर सकते हो, राइट। तो अब इसको कर देते हैं विंडो को क्लोज। चलिए अब हमारे पास ये ऑप्शन आ चुका है next window, next sorry next video और नेक्स्ट वीडियो। यहाँ पे आप अपने दो वीडियोस का यहाँ पे ऑप्शन दे सकते हो, राइट। और फोटोज़ के लिए यहाँ पे आप अपने चैनल का नाम को सॉरी चैनल का जो ब्रांड आपका है वहाँ पे लोगो या इसको लगा सकते हो। सपोज यहाँ पे एक मैं आपको लोगो, मैंने यहाँ पे ऑलरेडी लोगो बना रखा है अपना एक, तो माई विश हॉलीडेज कंपनी का, इसको मैं जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा तो ऑटोमेटिक यहाँ पे मेरे माई विश हॉलीडेज का लोगो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अगर आपको खुद की फ़ोटो लगानी है दोस्तों, आपने खुद की यहाँ पे फ़ोटो भी यहाँ पे लगा सकते हो। यहाँ पे आपने अपलोड का ऑप्शन पे क्लिक करना है और जैसे कि मैं अपनी फ़ोटोज़ भी यहाँ पे लगा सकता हूँ। और सपोज़ मैं इस पर्सन की फ़ोटो लगाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे इस पर्सन की एक फ़ोटो यहाँ पे लगा देता हूँ, ठीक है। तो ये दोस्तों इस तरह से फ़ोटो भी यहाँ पे लग जाएगी। तो इस तरह से आप अपनी फ़ोटोज़ को यहाँ पे लगा सकते हो, राइट। ये देखिए, ये इस तरह से आप अपनी फ़ोटोज़ को भी यहाँ पे लगा सकते हो ताकि इनको पता चल जाए कि यस आपके व्यूवर्स को कि आपका आप ही का ही चैनल है और आपकी ही end screen है, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपने जो है अपने वीडियोस को यहाँ पे लगाना है। जब आपके end screen आप वहाँ पे पब्लिश करोगे अपनी वीडियोस के एंड में, ठीक है। जो आपकी वीडियो पहले होगी, आप रनिंग कर रहे हो वीडियो ऑलरेडी आप देख रहे हैं आपके व्यूवर्स, उसके ही रिलेटिव आपकी वीडियो नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में यहाँ पे आना चाहिए, ठीक है।
अब यहाँ पे जो ऑप्शंस मैं आपको यहाँ पे दे रखे हैं, आपको टेक्स्ट यहाँ पे दे रखा है, इसको टेक्स्ट को आप डबल क्लिक करके जो यहाँ पे वीडियो को टाइटल होगा आप उस वीडियो को टाइटल को भी यहाँ पे लिख सकते हैं कि जैसे कि शिमला के होटल्स, ठीक है, शिमला होटल्स, शिमला यहाँ पे लिख देता हूँ शिमला चीप होटल, ठीक है। तो इस तरह से शिमला के जो चीप होटल्स है आपको मतलब उनका पता चल जाए कि इस वीडियो में क्या है आगे एग्जैक्टली, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने यहाँ पे शिमला चीप होटल के जो वीडियो को यहाँ पे पब्लिश कर सकते हो और यहाँ पे लिख सकते हो कि अट्रैक्शन, शिमला अट्रैक्शंस, ठीक है, या शिमला अट्रैक्शन, यहाँ लिखते हो Shimla, yes Shimla attraction is okay. तो इस तरह से आप अपने अलग से जो है टैग यहाँ पे दे सकते हो ताकि उनको आपके व्यूवर्स को पता चल जाए कि यस ये एक आपका ही यहाँ पे end screen बना रखी है आपने। अब बात करते हैं, आप end screen तो आपने रेडी कर ली है, अब यहाँ पे आपने एक म्यूज़िक भी देना है। यहाँ पे जब इसको हम यहाँ पे प्ले करेंगे, प्ले करने के बाद यहाँ पे आपका पूरा ऑलरेडी सेटअप है, आपने यहाँ पे ट्रांजैक्शंस भी लगा रखी हैं, सारी चीज़ें इसमें एनिमेशन लगा रखे हैं ऑटोमेटिक। बट यहाँ पे एक चीज़ की कमी है, यहाँ पे आपने म्यूज़िक नहीं लगा रखा है कि ताकि वो एक मैं आपको म्यूज़िक अभी सुनाता हूँ। यहाँ पे मैंने एक म्यूज़िक को अपलोड कर रखा है, मैं आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी दे दूंगा, वहाँ पे क्लिक करके आप उसको डाउनलोड कर लीजिएगा और इसमें आप यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने सब्सक्राइब माय चैनल का एक मैंने म्यूज़िक लगा रखा है ताकि ये देखिए आप सुनिए।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
तो इस तरह से मैंने ये subscribe my channel and press the bell icon का यहाँ पे म्यूज़िक लगा रखा है।
Subscribe.
अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ऑटोमेटिक ये म्यूज़िक मेरे end screen के नीचे लग जाएगा और जब मैं इसको प्ले करूँगा अब आप देखिए,
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
ठीक है। तो ये दोस्तों हमारा एक टेम्पलेट पूरा रेडी हो चुका है, subscribe now and press the bell icon, end screen हमारी पूरी रेडी हो चुकी है। अगर आप इस वीडियो को डाउनलोड करना चाहते हैं और डाउनलोड करके आप कोई ऐसी जगह पे सेव कर लीजिए ताकि आपको हर एंड वीडियोस के एंड में इसको आपने वहाँ पे पिक करके आपने वहाँ पे लगाना है, ठीक है। अब इसको यहाँ पे माई एम पी फोर वीडियोस में आपने डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद आपके पास ये आपकी फ़ाइल डाउनलोड आपके यहाँ पे हो जाएगी। चलिए अब ये फाइल हमारे यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है, ठीक है। और यहाँ पे मैं इसको शो इन फोल्डर पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मेरे पास डाउनलोड्स में यहाँ पे मेरे पास फाइल चली गई है, ठीक है। अब मैं इसको अभी इसको प्ले करके दिखाता हूँ आपको,
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे काम कर रही है, ठीक है। तो मैं इसको भी कर देता हूँ क्लोज। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं दिखाऊंगा कि किस तरह से आप अपने वीडियोस के एंड में इसको पब्लिश आप कर सकते हो, ठीक है। तो आपकी वीडियो में बस इतना ही। Thank you very much for watching.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.